हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है BlueStacks 5 कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गए यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है BlueStacks. इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं BlueStacks का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस लिंक को कॉपी कर लीजिएगा और अपने ब्राउजर के यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको होम पेज पे ही दिख जाएगा Download BlueStacks 5। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आप जहां पे भी EXE को सेव करना चाहते हैं वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं EXE download हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पर अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा कोई भी एप्लीकेशन आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर मोड में इंस्टॉल करना चाहिए। इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो आता है तो आपको क्या करना है, यस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, डायरेक्ट इंस्टॉलेशन के ऊपर आपको नहीं क्लिक करना है, नहीं तो ये बाय डिफॉल्ट सी ड्राइव के अंदर इंस्टॉल हो जाएगा। यदि आप सी ड्राइव के अंदर ही इंस्टॉल करना चाहते तो आपको इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करना है। यदि आप किसी और ड्राइव के अंदर इंस्टॉल करना चाहते तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कस्टमाइज इंस्टॉलेशन दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पाथ दिख जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे अभी by default C drive path है। यदि इसको चेंज करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे फोल्डर दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिस पीसी दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इसके अंदर जो भी लिस्ट होगा, जितना भी ड्राइव होगा, सारा यहाँ पे आपको दिख जाएगा। अब आप जिस भी ड्राइव के अंदर इंस्टॉल करना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं उसके अंदर जितना भी फोल्डर होगा वो आपको दिख जाएगा।
अब आप इस ड्राइव के अंदर किस फोल्डर के अंदर आप इंस्टॉल करना चाहते हो वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं अपने केस में इसके अंदर इंस्टॉल करूंगा, इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ, ये फोल्डर सेलेक्ट कर रहा हूँ। आप भी अपने केस में जिस भी ड्राइव के अंदर, जिस भी फोल्डर के अंदर आप इंस्टॉल करना चाहते हो उस फोल्डर को आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा इंस्टॉलेशन पाथ। आप देख रहे हैं अभी ये इंस्टॉलेशन पाथ चेंज हो चुका है। ऐसे ही आपके केस में भी हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इंस्टॉल नाउ दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। जो ये डाउनलोड हो रहा है इसका साइज 395 MB का फाइल है, तो इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। ये ऑटोमेटिक डाउनलोड होगा और ऑटोमेटिक इंस्टॉल होगा, तो आपको मैनुअल कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस आपको वेट करना है। यहाँ पे आपके नेट के स्पीड पे डिपेंड करेगा ये फाइल कितने देर में डाउनलोड होता है। यदि आपका नेट स्पीड स्लो होगा तो काफी टाइम लग सकता है, यदि फास्ट होगा तो जल्दी भी हो सकता है, इसीलिए यहाँ पे आपको वेट करना है। वेट करने के बाद ऑटोमेटिक फिर से ये 70 MB का फाइल डाउनलोड करेगा। इसके बाद ये विंडो क्लोज हो जाएगा। क्लोज होने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे इंस्टॉलेशन शुरू हो जाएगा। यहाँ पे बस आपको वेट करना है। यदि मान लीजिए आपके केस में यहाँ पे स्टक हो जाता है तो आपको क्या करना है, VTX इनेबल करना होगा। आप बायोस में जाके VTX इनेबल कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे स्टक नहीं होगा। और हमेशा लेटेस्ट ग्राफिक ड्राइवर ही इंस्टॉल कीजिए, वो ज्यादा अच्छा रहता है। और यदि पॉज भी हो जाते है तो आपको क्या करना है, एंटीवायरस भी आपको डिसेबल करना होगा, तो भी आपको जो स्टक का प्रॉब्लम आ रहा होगा वो सॉल्व हो जाएगा। तो ये तीन चीज आप ध्यान रखिएगा। मेरे केस में सिर्फ VTX इनेबल किया हुआ है, बाकी एंटीवायरस ऑन है, सारा कुछ ऑन है, मैंने कोई चीज अभी डिसेबल नहीं कर रखा है। फिर भी आप देख रहे हैं मेरे केस में इंस्टॉलेशन हो रहा है विदाउट कोई एरर का, विदाउट कोई पॉज का, और बिना स्किप किए हुए मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप देख रहे हैं इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद इस तरह से ऑटोमेटिक विंडो ओपन हो चुका है। यहाँ पे भी फर्स्ट टाइम आपको कुछ टाइम लगेगा क्योंकि यहाँ पे भी कुछ फाइल डाउनलोड होता है, इंस्टॉल होता है, तो फर्स्ट टाइम यहाँ पे भी आपको वेट करना है। वेट करने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा, सारा कुछ आ चुका है। आपके केस में भी इस तरह से आ जाएगा। मान लीजिए आपका नेट स्लो होगा तो यहाँ पे कुछ टाइम लगेगा आपका ये आइकन आने में, तो यहाँ पे बस आपको कुछ सेकंड वेट करना पड़ेगा। वैसे नेट फास्ट होगा तो कोई भी टाइम नहीं लगेगा, स्मूथ आ जाएगा सारा आइकन। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे प्ले स्टोर आ चुका है। यहाँ पे आप क्लिक करके यहाँ से साइन इन करके जो भी ऐप आप डाउनलोड करना चाहते हैं, तो जो भी गेम आप डाउनलोड करना चाहते हो वो गेम आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आप उस गेम को डाउनलोड करके खेल सकते हैं। यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ईमेल आईडी डाल दीजिएगा, पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लीजिएगा। बाकी मैं पुराने वीडियो में बताया हूँ, इसीलिए ये पार्ट मैं इसमें स्किप कर रहा हूँ। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा। जो भी आप सेटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप सेटिंग भी कर सकते हैं। अभी चलिए मैं होम पे आ जाता हूँ। इसके अंदर जो भी आप सेटिंग करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके अंदर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ये सेटिंग विंडो ओपन हो जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे परफॉर्मेंस का दिखेगा, यहाँ पे आपको सीपीयू लोकेशन दिखेगा, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं आपको कितना कोर सेलेक्ट करना है। आप कोशिश कीजिएगा जो बाय डिफॉल्ट सेलेक्टेड है वैसे ही रहने दीजिए। पहले इसके अंदर जो भी गेम आप खेलना चाहते हो वो गेम आप खेल के देखिए।
यदि आपके केस में कोई भी दिक्कत आता है तो ही आपको यहाँ पे आके सेटिंग चेंज करना है, क्योंकि BlueStacks 5 क्या करता है, इंस्टॉलेशन के टाइम पे जो भी बेस्ट सेटिंग होता है बाय डिफॉल्ट आपके सिस्टम के हिसाब से यहाँ पे सेटिंग कर देता है। इसीलिए आपको क्या करना है, इसको सेटिंग को चेंज किए बिना आपको पहले गेम डाउनलोड करके खेल करके देख लेना है, स्मूथ चल रहा है नहीं चल रहा है, कोई दिक्कत आता है तो ही आप मैनुअल यहाँ से चेंज कीजिए। यहाँ से आप कोर सेलेक्ट कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से जो भी कोर रखना चाहते हैं यहाँ से आप रख सकते हैं। यदि आप कस्टमाइज करके रखना चाहते हैं तो यहाँ से आप कस्टमाइज करके भी रख सकते हैं। चार को रखना है, पांच को रखना है, छह को रखना है, सात को, जितना रखना चाहते हैं रख सकते हैं। यदि यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे चार कोर तक ही दिखा रहा है। कस्टमाइज पे क्लिक करके आप उससे ज्यादा कोर भी रख सकते हैं यदि आपके केस में ज्यादा कोर होगा तो। मेमोरी एलोकेटेड आप यहाँ पे क्लिक करके सेलेक्ट कर सकते हैं, आपका मेमोरी कितना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं हाईएस्ट केवल फोर जीबी दिखा रहे हैं, उससे ज्यादा आपके केस में मेमोरी है, उससे ज्यादा आपको सेलेक्ट करना है तो आपको कस्टमाइज पे क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पे मैनुअल सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको कितना रखना है आप अपने हिसाब से यहाँ पे रख सकते हैं, जो भी रखना है आप यहाँ पे रख सकते हैं। यहाँ पे अपने हिसाब से जो भी रखना चाहते हैं यहाँ पे रख लीजिएगा, आपका मेमोरी जितना भी होगा। यहाँ पे आप फ्रेम रेट रख सकते हैं, हाई फ्रेम रेट आपको इनेबल करना है तो यहाँ से आप इनेबल कर सकते हैं। इसको इनेबल डिसेबल करना है तो यहाँ से कर सकते हैं, इसको भी इनेबल डिसेबल करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद यदि आपको डिस्प्ले का सेटिंग करना है तो यहाँ पे क्लिक करना है, इस पे क्लिक करते हैं ये ऑप्शन आ जाएगा। अब आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं आपको कौन सा चाहिए, आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, यानी आपका हार्डवेयर के हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट करना है, उसके हिसाब से यहाँ पे रिजोल्यूशन आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि लो एंड है तो आपको लो रखना है, मीडियम है तो मीडियम रख सकते हैं, उससे ज़्यादा अच्छा है तो ये रख सकते हैं, यदि उससे भी ज़्यादा अच्छा पीसी है तो ये रख सकते हैं, बहुत ही अच्छा पीसी है तो आप ये रख सकते हैं, या नहीं तो आप कस्टमाइज करके भी आप अपने हिसाब से जो भी रिजोल्यूशन रखना चाहते हैं यहाँ से आप विड्थ हाइट डाल के यहाँ पे रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप डीपीआई सेलेक्ट कर सकते हैं, आप अपने हार्डवेयर के हिसाब से यहाँ पे डीपीआई सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब जो भी चेंजेस किए हैं उसको सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक करके उसको सेव कर सकते हैं। उसके बाद आता है ग्राफिक्स, ग्राफिक्स के ऊपर क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन आ जाएगा। अब आप यहाँ पे ग्राफिक्स का इनेबल मोड क्या रखना चाहते हैं, ये रखना चाहते हैं, एडवांस मोड रखना चाहते हैं, यहाँ पे आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। यहाँ पे आपको ग्राफिक कार्ड का रेंडर सेलेक्ट करना है, ओपन जीएल सेलेक्ट करना है, डायरेक्ट एक्स सेलेक्ट करना है, आप अपने हिसाब से यहाँ पे रख सकते हैं। यहाँ पे भी आप सेटिंग कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर से करना है, ओपन जीएल से करना है, डायरेक्ट एक्स से करना है, या ऑटो रखना है तो ऑटो रख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे भी आप चेंजेस कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर रिकॉर्डिंग करना है, हार्डवेयर रिकॉर्डिंग करना है। इसके बाद सीपीयू यूजेज आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसको आप इनेबल डिसेबल करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, आप अपने हार्डवेयर के हिसाब से यहाँ पे सेटिंग कर लीजिएगा। इसके बाद आता है परफॉर्मेंस, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं, इसको आपको डिसेबल इनेबल करना है डिस्कॉर्ड को तो यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद एग्जिट फुल स्क्रीन करना चाहते हैं तो यहाँ से आप डिसेबल इनेबल कर सकते हैं। अनलॉक मोड स्क्रीन करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। मीडिया फोल्डर चेंज करना है तो यहाँ से आप मीडिया फोल्डर चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आता है डिवाइस सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है तो ये दिख जाएगा। अब आपको कौन सा डिवाइस सेलेक्ट करना है आप अपने हिसाब से यहाँ पे डिवाइस सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आता है यहाँ पे आपको नेटवर्क प्रोवाइडर कौन सा सेलेक्ट करना है, आप अपने हिसाब से यहाँ पे नेटवर्क प्रोवाइडर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब आता है एडवांस, यदि आप इसको सेव करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप सेव कर लीजिएगा। एडवांस पे क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पे भी जो भी आप इनेबल डिसेबल करना चाहते हैं यहाँ से आप इनेबल डिसेबल कर सकते हैं।
इसके बाद आता है अबाउट अस। अबाउट अस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको इसका डिटेल दिख जाएगा, BlueStacks 5 का कौन सा वर्जन इंस्टॉल है। यदि आप इसको अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप अपडेट भी कर सकते हैं। इसके ऊपर जो भी वर्जन आएगा ऑटोमेटिक यहाँ पे क्लिक करके अपडेट कर सकते हैं बिना कोई ऐप अनइंस्टॉल हुए। लेटेस्ट वर्जन आपका इंस्टॉल हो जाएगा। इसके बाद चलिए हम इसको यहाँ से क्लोज कर देते हैं। यदि आप फुल स्क्रीन करना चाहते हैं तो यहाँ से आप फुल स्क्रीन कर सकते हैं। यदि आप इसको छोटा करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, एफ इलेवन दबा के आप छोटा कर सकते हैं। फिर से आपको बड़ा करना है तो एफ इलेवन दबा के बड़ा कर सकते हैं। इस तरह से आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। इसके बाद आता है वॉल्यूम ज्यादा करना है तो यहाँ से आप वॉल्यूम ज्यादा कर सकते हैं, वॉल्यूम कम करना है तो यहाँ से वॉल्यूम कम कर सकते हैं। इसके बाद लॉक माउस कर्सर यहाँ पे आपको दिख जाएगा। इसके बाद कीबोर्ड सेटिंग करना चाहते हैं, गेम कंट्रोलर का सेटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ से आप गेम कंट्रोलर का सेटिंग कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं ओपन मैक्रो मैनेजमेंट, यहाँ पे क्लिक करके मैक्रो मैनेजमेंट कर सकते हैं। इसके बाद आता है ट्रिम्प मेमोरी, मेमोरी को ट्रिम करना चाहते हैं यानी मेमोरी को क्लीन करना चाहते हैं तो यहाँ से आप मेमोरी को क्लीन कर सकते हैं। कहीं और से आपने ऐप डाउनलोड किया हुआ है एंड्रॉयड ऐप, उसको आप इसके अंदर इंस्टॉल करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप वो ऐप सेलेक्ट करके इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके बाद आता है स्क्रीन कैप्चर लेना चाहते हैं तो यहाँ से आप स्क्रीन कैप्चर ले सकते हैं। आप मीडिया फोल्डर ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ से आप मीडिया फोल्डर ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे रोटेट करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप रोटेट कर सकते हैं। मल्टी इंस्टेंट मैनेजमेंट देखना चाहते हैं तो यहाँ से आप देख सकते हैं। उसके बाद यदि आपको ईसीओ मोड चाहिए तो यहाँ से आप ईसीओ मोड कर सकते हैं। बाकी इसके नीचे भी आपको सेटिंग का आइकन दिख जाएगा, सेम सेटिंग ओपन होगा। होम पे जब भी आपको जाना होगा यहाँ से आप क्लिक करके होम पे जा सकते हैं, यानी तो ऊपर भी होम मिल जाएगा, यहाँ से भी आप होम पे जा सकते हैं। अब आप अपने हिसाब से इसको यूज कर लीजिएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.